पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री Mamata Banerjee और चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। इस बात की अटकलें तब लगने लगी जब कई TMC नेता नगर पालिका चुनाव में सीट बंटवारे को लेकर Prashant Kishor से नाराजगी जताने लगे। वहीं पीके भी TMC नेताओं के व्यवहार से खुश नजर नहीं आ रही है, जिसके बाद रिश्तों में दरार आने के संकेत मिलने लगे हैं।
पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में जिस Prashant Kishor ने Mamata Banerjee की पार्टी को महाविजय हासिल करवाई थी, वही पीके अब दीदी का साथ छोड़ने को तैयार हो रहे हैं। सूबे में पिछले कई दिनों से आई पैक और TMC के बीच तकरार चल रही है। इसे लेकर Prashant Kishor ने अपने तल्ख तेवर दिखाए हैं। उन्होंने ममता को मैसेज में लिखा कि आई पैक बंगाल, त्रिपुरा, मेघालय में TMC के साथ काम नहीं करना चाहता है। इसके जवाब में ममता ने लिखा, थैंक यू. ममता और पीके के बीच तकरार की वजह निकाय चुनाव को माना जा रहा है। दरअसल चुनाव के लिए तृणमूल कांग्रेस की उम्मीदवार सूची को लेकर पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं में भारी आक्रोश देखा जा रहा है। पार्टी नेतृत्व के एक धड़े ने इसके लिए तृणमूल कांग्रेस के चुनावी सलाहकार Prashant Kishor को जिम्मेदार ठहराया है, लेकिन पीके के संगठन आईपैक के सूत्रों ने कहा कि निकाय चुनाव के उम्मीदवारों के चयन में उनकी कोई भूमिका नहीं थी। बंगाल में निकाय चुनाव में प्रत्याशियों के टिकट बंटवारे को लेकर Mamata Banerjee और उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी में मतभेद की भी खबरें आ रही हैं। पार्टी के इन दोनों वरिष्ठ नेताओं में मतभेद पैदा होने से अंतर्कलह भी बढ़ती जा रही है। इसके लिए कई नेता सीधे तौर पर Prashant Kishor को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। रिपोर्ट के अनुसार बंगाल में TMC के नेता, कार्यकर्ता, अन्य लोगों के अलावा राज्य के मंत्री सरकारी विभागों में आईपैक के हस्तक्षेप से खुश नहीं हैं। वहीं पीके भी TMC से नाराज चल रहे हैं। तृणमूल कांग्रेस ने पार्टी सदस्यों की शिकायतों को देखने के लिए सभी जिलों में समन्वय समितियों का गठन किया है, जिसमें वरिष्ठ नेता शामिल हैं। इसके बाद से TMC और Prashant Kishor के संगठन आईपैक के बीच संबंधों में तनाव की अटकलें और भी तेज हो गईं। यहां तक कि अब तो पीके ने दीदी का साथ छोड़ने के संकेत भी दे दिए हैं। ऐसे में देखना होगा कि क्या वाकई रिश्तों में पड़ जाएगी दरार, क्या चुनाव से पहले पीके छोड़ देंगे ममता का साथ। db live ki report.